हेलो एब्रिवन तो आज मैं आपके साथ भरवा बैगन मसाला की रेस्पी शेयर कर रही हूं तो आप यहां पे देख सकते हैं सबजी बहुत ही टेंपरिटिंग दिख रही है बहुत ही टेस्टी बनी भी है आप इसे रोटी पराठे चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं बहुत अमेजिंग टेस्ट होता है तो रेसपी को एक बाट राइज जरूर करें और वीडियो अगर अच्छा लगे रेसपी अगर थोड़ी सी भी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें तो चलिए बनाते हैं आज हम भरवा बैगन मसाला और को जुडा ही रहने देंगे और इस तरह से चार हिस्सों में कट कर लेंगे और ध्यान से देख लेंगे कि बैगन में कोई कीडा तो नहीं है तो इस तरह से हम सारे बैगन को काट कर तयार कर लेंगे और उसके बाद हम इसके लिए मसाला तयार करेंगे तो यह देखिए इस त अगर आप तीखा नहीं खाते हैं तो यहां पे कश्मेरी लाल मिर्च पाउडर का भी यूज कर सकते हैं या फिर आधा तीखा और आधा कश्मेरी लाल मिर्च पाउडर का भी यूज कर सकते हैं मैंने यहां पे पूरा तीखा वाला ही लाल मिर्च पाउडर लिया है और उसके मैंने इस पर जीरा पाउडर आदा चोटा चमझ काली मिर्च पाउडर और यह एक चुटा चमझ गरम मसाला पाउडर जिससे इसका टेस्क बहुत अच्छा आता है तो आप इसमें गरम मसाला पाउडर जरूर एट कीजिएगा और उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक बड़ा चमच आमचूर पाउडर खटास के लिए और यह है स्वादनुसार नमक सबी चीजों को अच्छे से पहले हम मिक की आप चाहें तो आधा चुड़ा चमच हलदी पाउडर भी इसमें आड़ कर सकते हैं मैंने बाद में ग्रेवी में आड़ किया है तो मसालों को थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इस तरह हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे बहुत पतला हमें नहीं करना है तो यह देखिए मसा मसाला बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए अंदर अंदर इस तरह से चमच या फिर हाथ की मदद से आप मसाले को डाल दे और जो भी बाहर लगी मसाला उसे आप खटा लें चमच से इस तरह से और इस तरह से हम सारे बैगन स्टफ करके तैयार कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा में आपको बिल्कुल मसाला डाल देना है थोड़ा-थोड़ा दोनों साइट से तो सेम इसी तरह से हम सारे बैगन स्टफ करके तैयार कर लेंगे और उसे दस मियाट तक इसी तरह से रहने देंगे उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे तो यह देखिए सारे बैगन मैंने स्टफ कर लिये हैं और यह जो थोड़ा सा मसाला बचा है इसका यूज हम ग्रेवी में करेंगे और इसके अलावा हम कोई भी मसाला नहीं यूज करने वाले हैं तो यहां पर मैंने कडाई को भी रख दिया है गरम होने के लिए बैगन को स्टफ के हुए लगबग 10 मियट हो चुके हैं तो कडाई में मैंने एड कर दिया है तीन बड़े चमश सरसो का तेल आप जो भी तेल खाते हैं उसमें बना सकते हैं लेकिन सरसो के तेल में यह कर आराम से 5 मियट तक पकने देंगे और उसके बाद फिर से हमें एक बार इसे चलाना है पलटना है अगर आप बैगन को सुखा सुखाई खाना चाहते हैं इसके ग्रेवी नहीं बनाना चाहते हैं तो आप यहां पर बैगन को 100% पका लें लेकिन इसके लिए मैं ग्रेवी ब चुके हैं अभी बैगन थोड़ा सावर पकेगा तो मैं इसे फिर से एक बार ढग देती हूं और यह देखिए अब बैगन हमारे लगबग 70% पक चुके हैं काफी सॉफ्ट हो चुके हैं तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और उसके बाद हम ग्रेवी तयार करेंगे तो चलिए इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं पहले और उसके बाद ग्रेवी तयार करते हैं तो बैगन फ्राई हो चुके हैं और यह जो बाकी का बचा हुआ तेल है इसे में हम ग्रेवी बना कर तयार करेंगे और इस ग्रेवी में जो थोड़े बहुत मसाले हैं उससे बह कुल लो रखिए नहीं तो यह मसाले जल जाएंगे और फटा-फट इसमें एक चुटा चमत जीरा और दो मद्यमाकार के प्याज बारिक-बारिक काट कर एड़ कर दीजिए आप चाहें तो यहां पर प्याज के पेस्ट का भी यूज कर सकते हैं जो भी आपको पसंद हो तो प् पेस्ट इसे भी अच्छह से मिक्स करेंगे और ठोड़ा भुन लेंगे अधरक लैस उनका जो पेस्ट है उसका कच्छापन बिलकोल दूर हो जाना चाहिए यहीं पर तो यह देखे यहां पर अधरक लैसट भी अच्छह से बुन चुका है इसके बाद जो थोड़ा सा मसाला हमने बचाया था उसे मैंने थोड़े से पानी के साथ घोल कर इसमें एड़ कर दिया है और इसे भी हम दो से तीन मिनट तक अच्छे से पकने देंगे मीडियम फ्लेम पे ही फ्लेम को हाई ना करें इस तरह से जब आप कोई भी सब्जी लो टू मीडियम फ्लेम पे बनाते हैं तो उसका टेस्ट बहुत ही जादा बढ़ जाता है हाई फ्लेम पे बने हुए सब्जी की अपेक्छा तो यहां पर मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी आड़ कर दिया है आदा च्छोटा चमच ताकि हमारी सब्जी में अच्छा सा कलर भी आ जाए क्योंकि हल्दी डालन और मसाले भी अच्छे से पक जाएंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं कि मसाले कितने अच्छे से पक चुके हैं लगबग 2-3 मिन तक मैंने बस मसालों को ढख दिया था तेल बिलकुल आलग होना स्टार्ट हो गया है तो थोड़ा सा स्पैचुला की हेल्प से हम टमार्ट के हिसाब से थोड़ा पानी और थोड़ा नमक जितने भी आपको ग्रेवी चाहिए उससाब से तो यह मैंने इसमें थोड़ा सा नमक भी आड़ कर दिया है अच्छे से मिलाएंगे और उसके बाद जो बैगन हमने फ्राई करके रखा है उसे इसमें एड़ कर देंगे तो यह देखिए बैगन को भी मैंने इसमें एड़ कर दिया है और इसके बाद इसे अच्छे से हम पकने देंगे धक कर जब तक कि बैगन हमारे अच्छे से ना गल जाए पूरे 100% ना पक जाएं क्योंकि बैगन अगर थोड़े से भी कच्छे रहेंगे तो सबजी का टेस्ट अच् बैगन पूरी तरह से पक चुके हैं लेकिन यहां पर मुझे ग्रेवी थोड़ी सी जादा लग रही है तो सब्जी को मैं थोड़ा सा सुखा लेती हूं तो यह देखिए सब्जी बिल्कुल रेडी हो चुकी है फ्लेम को मैंने ओफ कर दिया है उपर से हम एड़ कर देंगे बारी कटा हुआ हरा धनिया और उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो गर्मा गरम भर्वा बैगन मसाला बनकर बिल्कुल तयार है बहुत ही टेस्टी बना है बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है इसमें से तो रेसेपी अगर अच्छी लगी हो फ्रेंड्स तो चैनल कि दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कीजिए अगर रेसेपी थोड़ी से भी पसंद आती है आपको कुछ भी अलग बनवाणा चाहते हैं नैया बनवाना चाहते हैं तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं तो मिलते हैं हम नेक्स्ट रेसेपी के साथ नेक्स कर दोचूश लचरा टो अजय कर दो आग ग्माच जार टमाच आग रगा का जीज प्रड़ाग आगाई के लिए के जुक्त आग बिला है जड़ा आ दो भाह यागा है और चार नोग एंपर आगा जा या दोफ एंपर आ तर आगा है जब शोबादाई ये दो जूब थागा आ